देखिए आप दुकान पे जाइए और दुकान वाले से कहिए पाँच किलो आलू दे दीजिए, दे देगा कि कुछ और पूछेगा आपसे? दे देगा ना, अरे समझ जाएगा कि आप क्या मांग रहे हो, ठीक है। आप कहिए लखनऊ साठ किलोमीटर है, पहुँच जाएगा आदमी? पहुँच जाएगा, बता रहे पहुँच जाएगा। वो अपना इधर पुल की ढाल पे चलेगा और साठ किलोमीटर पहुँच जाएगा, तो पहुँच कहाँ पहुँच जाएगा? हरदोई पहुँच जाएगा। वहाँ जाके फ़ोन करेगा, भैया लखनऊ साठ किलोमीटर बताया था, तो आपको बताना पड़ेगा लखनऊ कहाँ से और किस डायरेक्शन में। तो यानी कि लखनऊ की पोजीशन बताने के लिए केवल ये सफिशिएंट नहीं था कि साठ किलोमीटर है, लेकिन आलू को बताने के लिए पाँच किलो सफिशिएंट था, ठीक है। अब वो अलग की बात है, वो लाल वाली देखो ख़राब है, वो एक अलग चीज़ है, वो तो आपने क्वालिटी देख रहे हैं। तो यानी कि <clears throat> कुछ ऐसी क्वांटिटीज़ हैं जिनको एक्सप्रेस करने के लिए डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती, केवल उसके मैग्नीट्यूड से ही काम चल जाता है। और कुछ ऐसी क्वांटिटी होती हैं जिनको एक्सप्रेस करने के लिए आपको डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ती है। तो जिनमें डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती है उनको हम कहते हैं स्केलर क्वांटिटी। तो पहले लिखिए scalar quantity, scalar quantity, the physical quantities, the physical quantities <clears throat> which have <clears throat> only magnitude, which have only magnitude and no direction, <clears throat> which have only magnitude and no direction are called scalar quantities, are called scalar quantities. <clears throat> अब देखो जरा ध्यान से समझिएगा, जैसे ये हमारे नॉलेज के द्वारा मालूम हुआ है, हमने अब ये क्यों ऐसी क्वांटिटी है नहीं आप बता सकते। आपने अपने नॉलेज से देखा कि मास किसी बॉडी का अगर बताया जाए तो सामने वाला समझ जाता है कि ये मास क्या होता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल इसके कौन-कौन से हो सकते हैं, तो बहुत सारे हो सकते हैं। जैसे मास एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, और, अ, डेंसिटी एक स्केलर क्वांटिटी है, स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है, डिस्टेंस, तो बहुत सारी है स्केलर क्वांटिटीज हैं। तो they are the examples of scalar quantities, ठीक, नोट करिए। देखिए और भी क्वांटिटीज हैं, इतनी पर्याप्त नहीं है। जैसे टेम्परेचर, भाई अगर आपसे डॉक्टर ने कहा कि आपकी बॉडी का टेम्परेचर इतना है तो समझ जाएँगे ना आप, आपको और थोड़ी बताएँगे, डायरेक्शन जो आपको बताना शुरू कर देंगे, ठीक है। और क्या, कौन से एग्जाम्पल दें, मास हो गया, टेम्परेचर हो गया, पोटेंशियल हो गया, स्पेसिफिक हीट हो गई, फ्रिक्वेंसी हो गई, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, फ्रिक्वेंसी हो गई, ठीक है। तो ये सब एग्जाम्पल्स हैं स्केलर क्वांटिटी की। दूसरी टाइप की क्वांटिटी क्या होती है, वेक्टर क्वांटिटीज। यहाँ क्वांटिटीज लिख दीजिएगा, बहुत सारी है ना क्वांटिटीज।
Vector quantities. Vector quantities क्या होती हैं? जिनको एक्सप्रेस करने के लिए आपको उसके मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो लिखिए <clears throat> the quantities, the quantities which have direction as well as magnitude, which have direction as well as magnitude are called vector quantities, are called vector quantities. इन्हें वेक्टर क्वांटिटीज कहते हैं। एग्जाम्पल लिखिए, मास की जगह वेट कर दो। वेट क्या होता है आप जानते हैं, वेट एक फोर्स है जिससे कोई बॉडी को अर्थ अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, ठीक है। वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है और एक्सेलरेशन एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो बहुत सारी वेक्टर क्वांटिटीज ही होंगी। तो ये एग्जाम्पल्स हैं कुछ वेक्टर क्वांटिटीज के, ठीक है। अब देखिए, वैसे तो आपको दो ही क्वांटिटी से काम चल जाएगा, लेकिन एक तीसरे टाइप की क्वांटिटी होती है जहां पर डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड के साथ साथ आपको कुछ और भी उसको एक्सप्लेन करने के लिए बताना पड़ेगा, ठीक है। They are known as tensor quantities. कौन सी क्वांटिटीज होती हैं ये? टेंसर क्वांटिटीज, यानी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड के साथ साथ इसको एक्सप्लेन करने के लिए आपको कुछ और बातों की भी ज़रूरत पड़ती है, उसे एक्सप्लेन नहीं किया जाएगा। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, <clears throat> देखिए अभी आगे चूंकि पढ़ाया जाएगा लेकिन एग्जाम्पल यहाँ देना पड़ेगा इसलिए बताया जा रहा है। वेक्टर में अगर तीन यूनिट और फोर यूनिट के दो वेक्टर्स को ऐड किया जाए तो इनका रिजल्टेंट, और ये परपेंडिकुलर हो तो इनका रिजल्टेंट क्या निकलेगा? फाइव यूनिट। वैसे भी पाइथागोरस थ्योरम से निकलेगा। और वैसे भी अगर थ्री यूनिट और फोर यूनिट के दो वेक्टर्स हैं, इन्हें परपेंडिकुलर ऐड किया जाए, अभी हम एडिशन का तरीका बताएंगे कैसे ऐड किया जाता है, तो इनका रिजल्टेंट कितना होता है? फाइव यूनिट, ठीक है। और अगर जनरल अर्थमेटिक के हिसाब से ऐड करेंगे तो फाइव और फोर, थ्री और फोर का एडिशन कितना होना चाहिए? सोच रहे हैं कितना होना चाहिए, क्या होता है? हाँ, सेवन होना चाहिए। तो हमने एक क्वांटिटी थी करंट, हमने देखा करंट कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है, हमको नहीं मालूम था। करंट को दिखाने के लिए एरो की ज़रूरत पड़ती थी और एरो जहाँ लगा होता है उसको हम क्या मानते थे? वेक्टर क्वांटिटी। तो ये दिमाग में था कि ये वेक्टर क्वांटिटी हो सकती है। इसका मतलब साइंटिस्ट इस बात को समझाने के लिए केवल एरो से काम नहीं चलेगा, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने कहा ऐसा करते हैं, दो वायर ले लें इस प्रकार से परपेंडिकुलरली जोड़ दें, है ना, और एक वायर में थ्री एम्पियर की करंट फ्लो कराई और एक वायर में फोर एम्पियर की आई, दोनों जाकर के इस पॉइंट पे मिली। अब मिली का मतलब यहाँ कोई चेयर तो पड़ी नहीं है कि यहाँ बैठेंगे और नाश्ता पानी करते हैं, थोड़ा सा कुरकुरे खाते हैं, ऐसा थोड़ी, तो आगे बढ़ेंगे ना, रुकने कोई जगह तो है नहीं। तो यहाँ से आगे करंट जब बढ़ी तो उसका रिजल्टेंट देखा गया। तो अगर ये वेक्टर क्वांटिटी होती तो इन दोनों को, वे दोनों ऐड हो गई ना, दोनों जाके मिल गई, ऐड हो गई, तो इन दोनों का रिजल्टेंट कितना होना चाहिए था? अगर ये वेक्टर क्वांटिटी होती तो कितना होना चाहिए था? दो वेक्टर क्वांटिटी अगर परपेंडिकुलरली ऐड हो रही हैं तो रिजल्टेंट कितना होता है? फाइव होना चाहिए। यहाँ पर जब एक एमीटर लगाया गया और इसकी वैल्यू देखी गई तो ये कितना था? सेवन एम्पियर, यानी कि ये वेक्टर समेशन को फॉलो नहीं कर रही थी। इसका मतलब हमने करंट को क्या माना? स्केलर क्वांटिटी होती है, यानी यहाँ डायरेक्शन का कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन एक लफड़ा, लफड़ा ये है कि अगर यही वायर ऐसे हों, आगे इंटर में आपको रूल पढ़ाया जाएगा कि अगर दो करंट मिल रही हैं तो उतनी ही सम की करंट आगे बढ़ेगी। इधर से फोर एम्पियर की करंट है और इधर से थ्री एम्पियर की करंट गई, तो इधर जो करंट जाएगी वो कितनी जाएगी? वन एम्पियर की। कहाँ से फोर जाएगी? फोर इधर गई, थ्री इधर चली गई, तो ये वन जाएगी ना। अब ये समझिएगा, दूसरी तरीके से समझिएगा, इस जंक्शन की तरफ आने वाली करंट कितने एम्पियर की है और दूर जाने वाली कितने एम्पियर की है? ध्यान से देखिए, फोर है ना, तो जितना जंक्शन के पास आने वाली उतना ही जंक्शन से दूर जाने वाली होनी चाहिए। यही रूल दिख रहा है यहाँ पर, केवल हमने गड़बड़ क्या किया है कि हमने डायरेक्शन चेंज कर दी और वहाँ वैल्यू चेंज हो गई। वो जो रूल फॉलो कर रही है वो अर्थमेटिक वाला कर रही है नहीं, लेकिन डायरेक्शन चेंज होने से उसकी वैल्यू में फ़र्क पड़ गया। तो ये क्वांटिटी वेक्टर तो नहीं है, ये क्वांटिटी कैसी है? ये टेंसर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है? करंट कैसी क्वांटिटी है? एक टेंसर क्वांटिटी है। अब मान लिया आपसे पूछा जाए कि करंट किस प्रकार की क्वांटिटी है, तो आपको दो तीन ऑप्शन दिए होंगे। अगर वहाँ टेंसर ऑप्शन नहीं है तो स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, लेकिन स्केलर का ऑप्शन भी है और टेंसर का भी ऑप्शन है, तो कैसी क्वांटिटी है ये? ये टेंसर क्वांटिटी है, ठीक है। जैसे प्रेशर एक वेक्टर क्वांटिटी है, प्रेशर एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, हर जगह लिखा रहता है, यानी कि प्रेशर की डायरेक्शन होती है, तो यानी प्रेशर में डायरेक्शन एक ही होगी ना। खैर, आपने एक बैलून लिया, उसमें आपने पानी भर लिया या हवा भर लिया। अब हवा भर लिया मतलब उसके अंदर प्रेशर है, प्रेशर की डायरेक्शन होगी, जिस डायरेक्शन में वो प्रेशर होगा उस डायरेक्शन में वो उसको जाके दबाएगा उस बैलून को। जिसका मतलब अगर उस जहाँ पर वो उस बैलून को पुश कर रहा है, प्रेशर का मतलब force, force per unit area, वही तो प्रेशर होता है। तो प्रेशर एक तरीके से क्या चीज़ है? फोर्स है। तो इसका मतलब जहाँ पर प्रेशर अप्लाई हो रहा है, अगर वहाँ मैं छेद कर दूँ तो वहाँ से हवा निकलना शुरू हो जाएगी, और हम जहाँ भी छेद करते हैं वहीं से हवा निकलना शुरू हो जाती है। इसका मतलब प्रेशर के पास एक से ज़्यादा डायरेक्शन है। तो जिनके पास एक से ज़्यादा डायरेक्शन होती है वो भी कैसी क्वांटिटी है? टेंसर क्वांटिटी होती है। तो आपने टेंसर की डेफिनेशन क्या लिखी कि इसको एक्सप्लेन करने के लिए कोई लिखी डेफिनेशन, तो टेंसर लिख लो, tensor quantities are those quantities Tensor quantities are those quantities which are having more than one direction, which are having more than one direction. ये एक्चुअली एग्जैक्ट डेफिनेशन इसकी नहीं है, अलग-अलग टीचर अलग तरीके से बताते हैं। कोई बताएगा कि भाई इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन के साथ-साथ कुछ और चीज़ की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ये टेंसर क्वांटिटी एग्जाम्पल लिख लीजिएगा, current is a scalar quantity, is a vector quantity, sorry क्या बोल रहा हूँ, is a tensor quantity, current is a tensor quantity. अब मान लिया आपको करंट दिया गया है, कैसी क्वांटिटी होती है, ठीक है। अब टीचर ने तो स्केलर और वेक्टर ही पढ़ाया है, तो आप टेंसर क्वांटिटी लिख सकते हैं। अब शर्त है सामने वाले को मालूम होता है, वैसे ऐसा नहीं कि कोई मूर्ख थोड़ी होगा, ठीक है। लेकिन किताब में नहीं लिखा तो कैसे मानेंगे, किताब में लिखा है करंट स्केलर क्वांटिटी है, तो अगर स्केलर का ऑप्शन भी है और टेंसर का ऑप्शन भी है तो वहाँ क्या लिखेंगे आप, टेंसर क्वांटिटी है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं vectors के टाइप्स की। अब लिखिए typesofvector. Typesofvector में मेन दो टाइप होते हैं, polar vectors and axial vector. तो नंबर वन है इसका पोलर वेक्टर। पोलर वेक्टर ये आपकी बुक में नहीं दिया होगा, कुछ बुक्स में होता है, कुछ में बुक में नहीं होता है। तो लिखिए polar vectors, a vector, a vector which has a starting point, a vector which has a starting point और a point of application, और a point of application is called polar vector. ठीक है, जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया डिस्प्लेसमेंट। अब देखो डिस्प्लेसमेंट जब आप करोगे, कहोगे तो बॉडी किसी एक पॉइंट से स्टार्ट होगी ना और एक ही तरफ जा रही होगी, तो यानी स्टार्टिंग पॉइंट उसके पास रहा होगा ना, तो कैसा पॉइंट, कैसा वेक्टर है, पोलर वेक्टर है। वेलोसिटी, वेलोसिटी एक पोलर वेक्टर है, फोर्स एक पोलर वेक्टर है, इनका एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, ठीक है। और सी बहुत सारे हो सकते हैं। दूसरा होता है एक्सियल वेक्टर। एक्सियल वेक्टर तो लिखिए the vectors, the vectors which represent rotational effect, which represent rotational effect and act along the axis of rotation, and act along the axis of rotation, axis of rotation. मतलब एक ऐसा वेक्टर जिसमें रोटेशनल इफेक्ट होता है, मतलब उसकी वजह से बॉडी किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट करती है। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ, एग्जांपल लिया गया टॉर्क। टॉर्क क्या होता है? टॉर्क नहीं, नहीं, हम फार्मूले की बात ही नहीं कर रहे। टॉर्क क्या है? मैं फिजिक्स, अगर कोई फोर्स आप बॉडी पे लगाते हैं और फोर्स लगा के बॉडी को लीनियर डिस्प्लेस कर दीजिए तो उसको हम फोर्स कहते हैं। लेकिन अगर आपने फोर्स लगाया और बॉडी उस फोर्स की वजह से और रोटेट हो गई तो वो फोर्स ही टॉर्क कहलाता है। अब वो उसकी, उसको निकालने का एक तरीका अलग है कि force into perpendicular distance from the axis of rotation, वो एक अलग चीज़ है, ठीक है। लेकिन टॉर्क, तो टॉर्क में एक ऐसा इफेक्ट होता है, एक, एक रोटेटिंग इफेक्ट वो क्रिएट करता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी को आप कह दीजिए कि मारेंगे लात खड़बड़ा गिर जाओगे, तो वो आप क्या अप्लाई कर रहे हैं लात के द्वारा? फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। मारेंगे कंटा आपकी तुम्हारी खोपड़ी घूम जाएगी, तो आप क्या करेंगे? ठीक, अगर उससे कह दीजिए I will apply the force on you, डरेगा ही नहीं। आप कहाँ पे जा रहे हैं, पसीना निकला जा रहा है, I will apply torque on you, समझ नहीं आएगा, मारे घसीट के खड़बड़ा जाओगे, डर गया, मतलब उसको लगा कि नहीं ये शब्द में थोड़ा सा दम है। हाँ, तो Hindi में दम होती है। ये टॉर्क हुआ जाकर के। दूसरा लिखिए एंगुलर वेलोसिटी, इसके बारे में आगे चैप्टर्स में पढ़ाया जाएगा। Angular velocity, actually angular velocity जो होता है, हर चीज़ पहले इसका मतलब समझ लीजिएगा। एक सर्कुलर पाथ है, मतलब आपको यहाँ मतलब समझने की जरूरत है नहीं, क्योंकि ये जब आप आगे पढ़ाया जाएगा तब समझाया जाएगा। ये सेंटर है और आप इसके सरकमफ्रेंस पे दौड़ रहे हैं, ठीक है। अब आपको दो तरीके से हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। हम आपके पीछे पीछे दौड़ेंगे, हम कहेंगे अनुराग पहले यहाँ थे, थोड़ी देर बाद यहाँ आ गए, यहाँ से उन्होंने दस मीटर डिस्टेंस कवर की, ये भी तो एक मेजरमेंट है। तो यानी कि अगर एक सेकेंड में वो दस मीटर डिस्टेंस कवर कर रहे हैं तो उनकी स्पीड कितनी है, ठीक है। यहाँ पे बैठा व्यक्ति कहेगा कि साहब यहाँ पर थे, थोड़ी देर बाद यहाँ आ गए और इतने एंगल से घूम गए, तो पर सेकेंड एंगल भी तो चेंज हो रहा है। तो ये जो चीज़ है वो एंगुलर कहलाती है, angular velocity. Per second per unit time में जितना लीनियर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो लीनियर वेलोसिटी है, और जितना एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो एंगुलर वेलोसिटी। तो इसकी डायरेक्शन होती है, ठीक है। तो इसमें एक रोटेशनल इफेक्ट होता है, इसलिए इसको क्या कहा गया, एक्सियल वेक्टर। इसी प्रकार से एंगुलर मोमेंटम होता है। एंगुलर मोमेंटम, आपने लीनियर मोमेंटम पढ़ा होगा। मोमेंटम का मतलब क्या होता है? What is the definition of momentum? अरे आप इधर देखो, what is the definition of momentum?
ऐसा मास इंटू वेलोसिटी मोमेंटम होता है, ये लीनियर मोमेंटम होता है। इसी प्रकार से एंगुलर मोमेंटम होता है, किसी भी एक्सिस के चारों ओर रोटेट करती हुई बॉडी की जो का जो मोमेंटम है वो अलग डेफिनेशन अलग बात बताई जाएगी। तो चूंकि एंगुलर मोमेंटम एक एक्सियल इफेक्ट दिखाता है, इसलिए कैसा वेक्टर है, एक्सियल वेक्टर। तो ये तो आपके दो टाइप के वेक्टर्स होते हैं, ठीक है भाई। जिसकी किसी फोर्स लगाना है, खोपड़ी ऐसे किसी घसीट लेंगे वही, तो आपने खोपड़ी पकड़ी ऐसे बाल खींच लिए, तो आपने फोर्स कहाँ पर लगाया, उसकी खोपड़ी पे लगाया, तो फोर्स का एक पॉइंट है ना। लेकिन कोई बॉडी अगर एक्सिस रोटेट करती है तो वो जो भी वेक्टर्स हैं वो सब कैसे हैं, एक्सियल वेक्टर्स हैं। अब वेक्टर्स को कई प्रकार से क्लासीफाई किया है, तो नेक्स्ट लिखिए क्लासिफिकेशन ऑफ vectors. मतलब वेक्टर्स तो वेक्टर ही होता है, लेकिन अलग-अलग नाम से उनको जाना जाता है, ठीक है। जैसे एक आदमी होता है कि लंबा, लंबू है, गंजू है, कलुआ, बुरुआ है, तो आदमी उसे नाक कान वैसे ही है, जरा सा उसकी डिजाइन चेंज हुई उसका नाम चेंज हो गया। तो यहाँ वेक्टर ही है लेकिन उसके कुछ नाम दिए गए हैं। नंबर वन लिखिए इक्वल वेक्टर्स, पहला है इक्वल वेक्टर्स। इक्वल वेक्टर्स ऐसा वेक्ट, ऐसे वेक्ट, वेक्टर्स कहा गया ना, ऐसे वेक्टर्स जिनकी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड सेम हो, ठीक है। The vectors having equal magnitude and direction, the vectors having equal magnitude and direction are known as equal vectors, are known as equal vectors. अब देखो इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, जरा समझिएगा। जिस वेक्टर को रिप्रेजेंट करना होता है वही वेक्टर की कुछ लेंथ होगी ना, पाँच न्यूटन का फोर्स, दस न्यूटन का फोर्स, और उसकी कोई डायरेक्शन होगी। तो जो हम क्या करते हैं कि एक लाइन खींच लेते हैं, ये जो लाइन की लेंथ होती है ना वो मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर होता है, और एक एरो लगा देते हैं तो एरो दिखाता है डायरेक्शन ऑफ वेक्टर। मतलब इस, इस एरो की जो लेंथ है, ये, ये जो लाइन है इसकी लेंथ, जैसे हमको आपको फाइव न्यूटन का फोर्स दिखाना है ईस्ट डायरेक्शन में, तो अब न्यूटन में तो लंबाई होती नहीं कि पाँच न्यूटन की लंबाई का आप वो खींचेंगे, तो आप क्या एज्यूम कर लेंगे कि let one newton is equal to one centimetre, तो आप ईस्ट डायरेक्शन में पाँच सेंटीमीटर की एक लाइन खींच दीजिए, तो जो लेंथ ऑफ दिस लाइन है वो क्या बताएगी, मैग्नीट्यूड, यानी इसकी वैल्यू, और जो इसका एरो होता है ये दिखाएगा आपका डायरेक्शन ऑफ वेक्टर, ठीक है। तो उन्होंने इक्वल वेक्टर क्या बताया कि दो ऐसे वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो और डायरेक्शन भी सेम हो, यानी इसकी लेंथ सेम है और एक और वेक्टर उसकी भी लेंथ सेम है, दोनों का डायरेक्शन भी सेम है। ये देखना थोड़ा टेढ़ा जा रहा है, तो सीधा ही है, बना ही दीजिए, दोबारा जरूर नहीं सीधा ही बने। तो ये दो वेक्टर्स हो गए।
इसमें अच्छा, वेक्टर दिखाने का तरीका क्या होता है, कैपिटल लेटर से उसका नाम देते हैं और उसके ऊपर एक एरो बना देते हैं ऐसे। ये वेक्टर बी है, दोनों की लेंथ सेम है, डायरेक्शन सेम है, इसको क्या कहा जाएगा, vector A is equal to vector, they are known as equal vectors, जिनका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन सेम होता है। दूसरा है अपोजिट vectors. अपोजिट vectors, ऐसे वेक्टर्स जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो लेकिन डायरेक्शन अपोजिट हो। तो लिखिए the vectors having same magnitude but opposite direction, the vectors having same magnitude but opposite direction are known as opposite vectors, are known as opposite vectors. तो देखिए ज़रा समझिएगा, इन दोनों वेक्टर को ध्यान से देखिए, इसी वेक्टर को हम दिखा दें, एक वेक्टर ये दिखा दें और एक वेक्टर ये दिखा दें, बताइए दोनों की लंबाई सेम है कि नहीं सेम है? तो दोनों कैसे हो गए, इक्वल हो गए। इस वेक्टर का नाम दे दिया हमने ए और इस वेक्टर का नाम दे दिया हमने बी। देखो एरो का मतलब ये नहीं कि अगर बी उल्टा है तो आप ऐसे लगा दोगे, इस एरो का मतलब डायरेक्शन से नहीं मतलब होता। ये एरो केवल क्या दिखाता है कि जो क्वांटिटी आप लिख रहे हो वो वेक्टर क्वांटिटी है, और इसका हेड इधर कर दिया और इसका हेड हमने उल्टा कर दिया, तो यानी कि ये वेक्टर कैसे हो गए, अपोजिट vectors. इसको लिखते हैं A is equal to minus B. ठीक है, कोलिनियर नाम से लग रहा है, जिनकी line of action same line पे हो, तो लिखिए the vectors which act along the same line और along the same parallels, which acts along the same line और along same parallels are known as collinear vectors, are known as collinear vectors. अब जरा देखिए ध्यान से, जैसे एक वेक्टर ए ये है, है ना, और इसी डायरेक्शन में दूसरा वेक्टर दे दिया हमने, डायरेक्शन सेम है ना, तो दोनों लेंथ कम ज़्यादा हो सकती है, ये छोटा हो सकता है, ये बड़ा हो सकता है, दोनों वेक्टर कैसे हो गए, कोलिनियर। अब ये कोलिनियर भी हैं और पैरेलल भी हैं, और एक ऐसे हो सकता है और यहाँ से ए इधर हो सकता है और बी उल्टा हो सकता है। अभी भी दोनों की line of action same line पे है, तो ये भी कोलिनियर हैं। ये है आ, ये आपके लाइक पैरेलल हैं, ये क्या है, लाइक पैरेलल vectors हैं, और ये अनलाइक पैरेलल हैं। ठीक है, इसको लाइक और इसको नालाइक ना लिख दीजिएगा, क्या लाइक क्या Hindi क्या नालाइक, को इनिशियल vectors, इनिशियल मतलब क्या होता है? स्टार्टिंग पॉइंट। तो इसका मतलब ऐसे vectors जिनकी सेम इनिशियल पॉइंट हो। तो लिखिए the vectors which have the same initial point are starting point. The vectors which have the same initial point or starting point are called co-initial vectors. सह प्रारंभिक सदिश नहीं, मतलब ठीक है, को इनिशियल वेक्टर। जैसे आपने देखा होगा पिक्चरों में हीरो ज़्यादातर तो बड़े-बड़े गैंगों से ही लड़ता है ना, जैसे कि जब डकैत से लड़ता है, डकैत जंगल में डकैत हीरो खड़ा होता है, बहुत सारे डकैत उसको घेर लेते हैं, तो उसको पकड़ते कैसे हैं? सब अपने अपने घोड़े पर से ऐसे ऐसे रस्सी फेंकते हैं और रस्सी सब टाइट होके वो अपनी अपनी डायरेक्शन में, तो सब रस्सी जो खींचती हैं घोड़े अपनी तरफ खींचते हैं, लेकिन सब रस्सी कहाँ पड़ी हुई है? हीरो के ऊपर। यानी कि हीरो के कौन सा पॉइंट है? स्टार्टिंग पॉइंट है, इनिशियल पॉइंट है, और वहीं से सब खींचते हैं और वो कुछ बोलता भी नहीं, बाद में जब कहता तुम्हारी तैसी, वो बात की बात है। ये को इनिशियल vectors हैं जिनका इनिशियल पॉइंट सेम होता है, ये एग्जाम्पल हो गए, ये को इनिशियल vectors हैं। को टर्मिनस वेक्टर, टर्मिनल मतलब होता है यहाँ एंड होता है, तो को टर्मिनल मतलब होता है ऐसे वेक्टर जिनका कॉमन टर्मिनल पॉइंट होता है। तो लिखिएगा the vectors which have the common terminal point या एंड पॉइंट। जैसे मान लो एक व्यक्ति खड़ा हुआ है और पांच चारों तरफ उसके लोग खड़े पांच छः, और सबने घूंसा मारा और ऐसे घड़ाक ऐसे एक साथ आ रहे हैं घूंसा, वो ऐसा मुंह से लिए खड़ा है और सब घूंसा आके फट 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 उसके मुंह में पड़ गए। तो यानी घूंसा मतलब फोर्स, फोर्स कैसा क्वांटिटी है, और सब आके फोर्स यहाँ एंड हो गए, जिसको हम कहते हैं को टर्मिनस मुंह, मतलब मुंह नहीं लिखेंगे। तो ये जो vectors हैं, एक पॉइंट ये टर्मिनल पॉइंट है, यहाँ पर आकर के सब वेक्टर मिल रहे हैं, ये vectors इस पॉइंट पे आकर के मिल रहे हैं, तो ये कहलाता है को टर्मिनस vectors। नेक्स्ट है को प्लेनर vectors। अगर इसके शब्दों पे जाइए आप तो इसका अर्थ समझ में आ गया क्या कह रहा है ये, क्या कह रहा है ये, एक प्लेन पे हो, जैसे एक टेबल पे बहुत सारे vectors आप ड्रॉ कर दीजिए या इस, इस बोर्ड पे ड्रॉ कर दीजिए, डायरेक्शन कुछ भी कर सकते हैं आप, ऐसे ड्रॉ कर दीजिए, ऐसे ड्रॉ कर दीजिए, ऐसे ड्रॉ कर दीजिए, ऐसे ड्रॉ कर दीजिए, कैसे भी ड्रॉ कर दीजिए, लेकिन सब कहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं आप, इस एक प्लेन पे ड्रॉ कर रहे हैं ना, उसको हम कहते हैं को प्लेनर vectors, ठीक है।
Modulus of vectors. Modulus का मतलब उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड। अगर फोर्स आपने किसी बॉडी पे लगाना है तो फोर्स कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर या स्केलर? वेक्टर क्वांटिटी है। जिस डायरेक्शन में भी आप फोर्स लगाओगे वो एक डायरेक्शन होगी। अच्छा, इसको बनाने के लिए ऐसे हवा ना बनाइएगा, वो प्लेन को एक प्लेन बना लीजिएगा, ऐसे कॉपी में एक बना लीजिए प्लेन, और इसमें आप खींचिएगा ऐसे ऐसे। अब चूँकि हमने कहा था टेबल हमारा जो बोर्ड है वो प्लेन है, लेकिन आपके ऐसे नहीं चलेगा ना, ऐसे खींचना पड़ेगा। देखिए मॉडुलस क्या होता है। हमने कहा किसी बॉडी पे आपने फोर्स लगाया, फोर्स कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो उसकी जो वैल्यू होगी द मैग्नीट्यूड, उसी को कहते हैं मॉडुलस। तो लिखिए the magnitude of, magnitude of the vector is called modulus of the vector. Magnitude of any vector is called modulus of the vector. किसी वेक्टर के मैग्नीट्यूड को हम मॉडुलस कहते हैं। अब रिप्रेजेंट कैसे करते हैं देखिए ध्यान से। जैसे ये क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, दो पैरेलल लाइन के बीच में इसको लिख देते हैं। ये हो गया इसका मैग्नीट्यूड, ठीक है। और या हम अगर अकेला लिखना चाहें तो ऐसे लिख दो, लेकिन इसके ऊपर वेक्टर नहीं चलाएँगे। अब मान लिया इस तरीके से लिखा है और इस तरीके से लिखा है, दोनों में मोस्ट करेक्ट तरीका कौन सा है? तो इन्होंने कहा ये तरीका। ये तरीका क्यों नहीं है?
उससे किसी और चीज़ को भी रिप्रेजेंट कर जैसे कोई बॉडी है, जैसे एक कार है, मूव कर, कार ए है, मूव कर रही है,
जैसे मूव कर रहा है, कर रही है, कैसे कहो, कैसे कहो तो मूव, कार, कार मूव कर रही है।
मतलब कार एक लीनियर लाइन पे चल रही है तो वो कार ए है, ये कार बी है, उसको भी ए बी से रिप्रेजेंट
हम्म, नहीं, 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 कार नहीं है, ये फिजिकल क्वांटिटी ही है कोई। देखिए अगर किसी, किसी फिजिकल क्वांटिटी को आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं और इस तरीके से करते हैं तो दोनों में मैग्नीट्यूड का तरीका सेम है, लेकिन ये मोस्ट करेक्ट है। क्यों? क्यों भाई इन्होंने बताया जी नहीं। ये अगर केवल हम ये लिख दें कि एक फिजिकल क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड ये है, आप ये नहीं कह सकते कि जो क्वांटिटी लिखी है ये स्केलर क्वांटिटी थी या वेक्टर क्वांटिटी, नहीं कह सकते, ठीक है। लेकिन इसको हम कह सकते हैं कि एक वेक्टर क्वांटिटी थी जिसका मॉडुलस आपने निकाला है, तो ये मोस्ट करेक्ट वे ये होता है। अब लिखिए यूनिट वेक्टर, और यूनिट वेक्टर बोले तो हीरो ऑफ द वेक्टर, मतलब ये हीरो है वेक्टर का, ध्यान से समझिएगा। नंबर एट है यूनिट वेक्टर। देखिए पहले तो इसकी डेफिनेशन बताई जाएगी, इसके बाद इसको रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है ये बताया जाएगा, इसके बाद इसकी मदद ये कहाँ कहाँ आपकी मदद करता है ये बताया जाएगा। तो लिखिए the vectors whose magnitude is one, the vector whose magnitude is one, magnitude बोले तो modulus, modulus value, the vector whose magnitude और modulus value is one is called unit vector. पूरा लिखिए, नहीं पूरा स्टेटमेंट लिखा करिए।
तो ये निकल रहा है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, अच्छी बात है। अब इसको डिनोट कैसे करते हैं? देखो, इट इज डिनोटेड बाई कोई भी वेक्टर मान लिया ए है, ठीक है, इसके ऊपर कैप लगा देते हैं बस। कैप क्या रिप्रेजेंट करता है? एक ऐसा वेक्टर है, यूनिट वेक्टर है। And given by, and given by, देखिए किसी भी वेक्टर को, किसी भी वेक्टर क्वांटिटी, क्वांटिटी को अगर उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया जाए तो आपको क्या मिलेगा? उस वेक्टर का यूनिट वेक्टर मिलेगा। किसी वेक्टर को अगर उसके यूनिट, सॉरी, मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया जाए तो आपको क्या मिलेगा? यूनिट वेक्टर मिलेगा। ठीक है, समझ में आ रही बात, आ रही नहीं आ रही है? अब एक बढ़िया सी चीज़ समझ लीजिएगा, मतलब ये तो अब आप कहेंगे ये बताइए आपने डेफिनेशन क्या लिखा है कि एक ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन हो उसको कहते हैं यूनिट वेक्टर। तो आप ये बताओ भाई साहब कि यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन है। ज़रा इसमें चारों तरफ मॉड लगा के देखिए, एक नोट करके इसको दिखाइए कि इसका मैग्नीट्यूड वन है। देखिए आपने क्या कहा, ये नोट कर लिया ना, ये नोट कर लिया, इसको नोट कर लीजिए पहले, नोट कर लिया ना। अब ज़रा समझिएगा, हम ये दिखाना चाहते हैं कि इसका मैग्नीट्यूड वन है। देखिए ध्यान से, अगले स्टेप में कर रहे हैं। अगर हम दोनों तरफ मॉड चढ़ा दें तो कोई दिक्कत? दोनों तरफ मॉड चढ़ा दिया हमने, इसका मॉड कितना आपको प्रूफ करना है, इसका मॉड कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए ना। अब ज़रा देखो यहाँ पर जब मॉड चढ़ाओगे तो मॉड तो वेक्टर क्वांटिटी का होता है ना, तो वेक्टर क्वांटिटी कहाँ लिखी हुई है, न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में तो ऑलरेडी मॉड लिखा हुआ है ना, तो यानी कि ये केवल मॉड ए ऊपर हो जाएगा और नीचे मॉड ए पहले से लिखा हुआ था, कोई दिक्कत? यानी जो बाहर मॉड चढ़ाया है ये किसके ऊपर चढ़ेगा जाकर के, ए के ऊपर, क्योंकि ये तो ऑलरेडी मॉडुलस वैल्यू है। मॉडुलस मतलब मैग्नीट्यूड, इसको काटो पीटो तो अगर अलजेब्रा के हिसाब से इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन आ रही नहीं आ रही है। तो ये आपका यूनिट वेक्टर देने का तरीका, एक नोट करके अलग से इसको नोट कर लीजिए अपनी जानकारी के लिए कि इसका मैग्नीट्यूड वन कैसे होता है। ज़रा एक नोटिंग करके और देख लीजिएगा, और ये थोड़ा बहुत अच्छी चीज़ हम बता रहे हैं। देखिए यूनिट वेक्टर की डेफिनेशन क्या बताई हमने, vector A upon mod of A. अब ज़रा इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तो यानी कि mod of A multiplied by A cap gives you a vector. ध्यान से समझिएगा, ये आगे चल के हर क्ला, क्लास में जहाँ भी वेक्टर फॉर्म किसी चीज़ का लिखना होगा तो ये डिस्टर्ब करेगा। Mod of A multiplied by unit vector gives you vector quantity. क्या मतलब हुआ? देखिए अगर किसी मैग्नीट्यूड को जिस डायरेक्शन में वो मैग्नीट्यूड है उसके यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आपको वेक्टर क्वांटिटी मिल जाएगी। अगर किसी मैग्नीट्यूड को उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आपको वेक्टर क्वांटिटी मिल जाएगी। इसको बताने के लिए एक पॉइंट और लिखिए, फिर हम बात करें। देखिए आर्थोगोनल यूनिट वेक्टर, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। आर्थोगोनल यूनिट वेक्टर, आर्थोगोनल का मतलब क्या होता है? कौन सा पॉइंट है ये? नाइन्थ पॉइंट है। आर्थोगोनल का मतलब जानते हो क्या होता है? आर्थोगोनल का मतलब होता है नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब जानते हो क्या होता है? परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर्स। यानी हमको ऐसे यूनिट वेक्टर बताने हैं जो आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक है। वो तीन एक्सिस एक्स वाई जेड हम लेंगे यहाँ पर, एक्स और वाई और जेड, थ्री एक्सिस की हम बात करें तो तीनों एक्सिस के बीच में एंगल कितना होता है? 90 डिग्री होता है। एक्स के 90 डिग्री वाई, वाई के 90 डिग्री जेड। भाई जैसे ये कमरा है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये सामने जेड एक्सिस है। तो देखिए ये एक्स एक्सिस है, एक्स के परपेंडिकुलर जेड भी है, एक्स के परपेंडिकुलर वाई भी है। तो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब जेड को ऐसे खोसे कैसे इससे, तो हम जेड को हम ऐसे दिखा देंगे, ठीक है। देखिए एक्स एक्सिस के अलांग जो यूनिट वेक्टर होता है उसको रिप्रेजेंट किसे करते हैं? आई कैप से, ये स्टैंडर्ड नाम है। वाई एक्सिस के अलांग जे कैप और जेड एक्सिस के अलांग के कैप, ये स्टैंडर्ड नेम है इनके। आई कैप का मतलब क्या है? Unit vector along X axis. J cap का मतलब क्या है? Unit vector along Y axis. K cap मतलब क्या होता है? Unit vector along Z axis. इन्हें चूंकि आपस में नॉर्मल है, परपेंडिकुलर है, इसलिए इसको आर्थोगोनल यूनिट वेक्टर कहा जाता है, ठीक है। अब जरा उस कॉन्सेप्ट को उठाइए। वो कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है कि किसी मैग्नीट्यूड को अगर वेक्टर में कन्वर्ट करना है तो जिस डायरेक्शन में वो एक्ट, एक्ट कर रहा है उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। जैसे मैंने आपसे कहा कि एक्स डायरेक्शन में एक 5 न्यूटन का फोर्स एक्ट कर रहा है, तो 5 न्यूटन क्या है? 5 न्यूटन क्या चीज़ है?
मैग्नीट्यूड है
मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स, ठीक है। फोर्स वैसे तो वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन 5 उसका क्या है? मैग्नीट्यूड है। यानी 5 उसका मैग्नीट्यूड है, यही है ना 5। उसको वेक्टर में कैसे कन्वर्ट किया जाएगा? जिस डायरेक्शन में वो एक्ट कर रहा है उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो चूंकि एक्स डायरेक्शन में कर रहा है और एक्स डायरेक्शन का यूनिट वेक्टर क्या होता है? आई कैप, तो क्या बन जाएगा? फोर्स वेक्टर बन जाएगा। समझे ये बात? तो किसी भी मैग्नीट्यूड को वेक्टर में कन्वर्ट करने का लॉजिक आया। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, जेड एक्सिस के अलांग कोई बॉडी जा रही है 4 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से, ये फोर मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी है, वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन फोर मीटर पर सेकेंड उस वेलोसिटी का क्या है, वैल्यू है। वैल्यू बोले तो मॉडुलस, मॉडुलस बोले तो मैग्नीट्यूड। और हम चाहते हैं वेक्टर में कन्वर्ट करें, तो तरीका हमने क्या बताया, जिस डायरेक्शन में ये वेलोसिटी है उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। किस डायरेक्शन में है तो जे से मल्टीप्लाई कर दो, तो अगर फोर का जे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको वेक्टर क्वांटिटी मिल जाएगी।
जी
ठीक, तो एक नोटिंग करके इसको अलग से अपनी जानकारी के लिए नोट कर लीजिए कि कैसे ये कन्वर्ट किया जाता है। एक और पॉइंट लिख लीजिएगा, null, null vector, null vector, null मतलब वो हैंडपंप वाला नहीं है, या zero vector, zero vector, the vector having the whose magnitude is zero, the vector whose magnitude is zero is known as zero vector या नल वेक्टर। अब आप सोच रहे होंगे कि जब किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड जीरो ही है, कुछ नहीं है, तो क्या इसका लॉजिक क्या है, इसको बताने का कारण क्या है। देखिए, अगर कोई बॉडी ए पॉइंट से चली और चलते चलते लौट के फिर ए पॉइंट पे आ गई, क्या मैं मान लेता हूँ कि बॉडी किसी पाथ पे जा रही है, तो ए से गई और वापस लौट के वहीं पे आ गई, तो बॉडी का डिस्प्लेसमेंट कितना है, जीरो है। और डिस्प्लेसमेंट कैसी क्वांटिटी है, यानी वेक्टर क्वांटिटी है, और उसकी वैल्यू कितनी है, तो यानी कि वेक्टर क्वांटिटी को जीरो भी एक वेक्टर क्वांटिटी हो सकती है, यही मतलब हुआ ना। तो ये आपका कंसेप्ट है, इसको पढ़ लीजिएगा, फिर आगे बात की जाएगी।